दिल्ली आबकारी नीति मामले में सीएम Arvind Kejriwal को जमानत मिलने के बाद अब aam aadmi party के सांसद Sanjay Singh ने भी खुशी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में तानाशाही नहीं चलेगी। उन्होंने कहा कि अदालत के इस फैसले से सत्य को मजबूती मिली है। aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने एक्स पोस्ट में लिखा है, लोकतंत्र में तानाशाह को झुकना पड़ता है। जरूरत इस बात की होती है कि उसे झुकाने वाला होना चाहिए। लोकतंत्र तानाशाही से नहीं चलेगी। झुकते हैं तानाशाह, उससे लड़ने वाला होना चाहिए। मोदी की अत्याचारी हुकूमत सीएम Arvind Kejriwal के हौसलों को नहीं तोड़ पाई। जेल के ताले टूट गए। उन्होंने आगे कहा, झूठ का पहाड़ गिर गया। ईडी, सीबीआई और BJP के झूठे केस का पर्दाफाश हो चुका है। सत्यमेव जयते।
झुकते हैं तानाशाह, झुकाने वाला चाहिए। Arvind Kejriwal ने देश के तानाशाह को झुकाने का काम किया। एक्साइज केस में कहीं कुछ नहीं मिला, किसी भी व्यक्ति के खिलाफ कुछ नहीं मिला। एक झूठ का पहाड़ खड़ा करके भारतीय जनता पार्टी ने, मोदी सरकार ने ईडी सीबीआई का इस्तेमाल करके aam aadmi party को खत्म करने की कोशिश की, Arvind Kejriwal को खत्म करने की कोशिश की, लेकिन सच की जीत होती है, अन्याय का अंत होता है, तानाशाही का अंत होता है।
आपको बता दें कि दिल्ली आबकारी नीति मामले में सांसद Sanjay Singh लगातार ये कहते आए हैं कि ये केस पूरी तरह से झूठ की बुनियाद पर टिका हुआ है। ईडी, सीबीआई और अन्य जांच एजेंसियों के पास कोई सबूत नहीं है। फर्जी मुकदमे आपकी छवि खराब करने और आप नेताओं को बदनाम करने के लिए BJP की एक साजिश है। इससे पहले मनीष सिसोदिया ने कहा था कि आज दिल्ली के मुख्यमंत्री जमानत पर जेल से बाहर आएंगे। उन्होंने कहा कि जमानत पर बाहर आने के बाद वो हरियाणा विधानसभा चुनाव में पार्टी प्रत्याशी के लिए धुआंधार प्रचार भी करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हरियाणा की जनता aam aadmi party के खिलाफ साजिश रचने का करारा जवाब भी देगी। दिल्ली शराब घोटाले में फंसे मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को ईडी के बाद अब सीबीआई मामले में भी सुप्रीम कोर्ट से शुक्रवार के दिन जमानत मिल चुकी है। आपको बता दें कि Kejriwal की ओर से दाखिल याचिका में सीबीआई की गिरफ्तारी को चुनौती दी गई थी। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस उज्जवल भुइयां की बेंच ने 5 सितंबर को सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रखा था। Kejriwal को जमानत मिलने के बाद वे अब 104 दिन बाद तिहाड़ जेल से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग केस में उन्हें पहले ही सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिल चुकी है। दरअसल Kejriwal ने दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। हाई कोर्ट ने उनकी सीबीआई गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी थी और जमानत के लिए निचली अदालत जाने की सलाह भी दी थी। Kejriwal ने दोनों ही आदेशों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी और उन्होंने सीबीआई की गिरफ्तारी को गैरकानूनी बताया था और जमानत दिए जाने की मांग भी की थी। अब जो दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को जमानत दी जा चुकी है, तो दिल्ली सीएम की मिली बेल पर आप नेताओं की प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। इसी बीच आपको बता दें कि इस मामले पर Sanjay Singh का भी बयान सामने आ चुका है और उन्होंने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है।
Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।